दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा ronald barthes के ऊपर, जिन्होंने एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट दिया है जिसका कि नाम है five code of semiotic. तो ये कोई बुक नहीं है बल्कि ये उनका एक कंसेप्ट है जिसके बारे में हम लोग जानेंगे। और ये जो कंसेप्ट है five codes of semiotic, ये फर्दर पांच प्रकार में डिवाइडेड है, ठीक है। तो फाइव कोड semiotic के कौन से पांच प्रकार होते हैं इसी के बारे में ronald barthes ने बात किया है और इसी के बारे में हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले तो semiotic का मतलब समझते हैं कि semiotic का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों semiotic का मतलब ये है कि स्टडी ऑफ साइन। तो यहाँ पर साइन का मतलब सिग्नेचर नहीं है, ये साइन का मतलब ये है कि जो फर्डिनांड डी सोसोर ने बात किया था कि साइन जो है वो दो प्रकार में डिवाइडेड होता है, सिग्निफायर में और सिग्निफाइड में। जैसे कि वर्ड डॉग, तो डॉग मैंने जैसे ही बोला तो आपके माइंड में ये अलग-अलग प्रकार के डॉग का पिक्चर आया होगा। किसी के माइंड में लेब्रा डॉग आ सकता है, किसी के माइंड में स्ट्रीट डॉग आ सकता है, किसी के माइंड में जर्मन शेफर्ड आ सकता है। तो जो ये साइन है ना वो अलग-अलग होते हैं सिग्निफायर के रूप में और सिग्निफाइड के रूप में। तो ronald barthes उसी semiotic यानी उसी दो चीज़ के बारे में उन्होंने बात किया कि जैसे कि फर्डिनांड डी सोसोर ने दो प्रकार में डिवाइड किया और ronald barthes ने उसी को पांच प्रकार में डिवाइड किया, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को और आगे हम लोग देखते हैं। अब जो की कंसेप्ट है उनका, जो फाइव कोड्स ऑफ semiotic में जो उन्होंने पांच, पांच प्रकार में फर्दर उस उन्होंने जो डिवाइड किया है, हम उसके बारे में वन बाय वन करके जानेंगे। दोस्तों पहला जो कंसेप्ट है उसमें, यानी कि जो पहला कोड है वो है हर्मिनोटिक कोड। तो हर्मिनोटिक कोड का मतलब क्या होता है? तो हर्मिनोटिक कोड का मतलब है कि somethings which is mysterious and unexplained, ठीक है। तो मतलब कि कोई भी चीज़ जो बहुत ज़्यादा रहस्यमयी हो, मिस्टीरियस हो और अनएक्सप्लेन्ड हो, जिसका कि जिसको कि अनएक्सप्लेन नहीं किया जा सकता या, या अनएक्सप्लेन नहीं किया गया हो, ठीक है। अब इसको हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं हर्मिनोटिक कोड को। जैसे कि जब आप कोई सीरीज़ देखते हो या फिर कोई सीरियल देखते हो, इंडियन सीरियल देखते हो, तो उसमें आपको ये लाइन दिखता होगा टू बी कंटिन्यूड और थ्री डॉट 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 वहाँ पर करके लिखा होता होगा। तो बहुत सारा वर्क, जैसे तारक मेहता का उल्टा चश्मा, दिया और बाती हम, बहुत सारे इंडियन जो सीरी, सीरियल होते हैं उसमें ये लिखा होता है। जब वो सीरियल ख़त्म होगा तो लिखा होता है टू बी कंटिन्यूड, यानी कि आप आगे ये चीज़ देखोगे, ठीक है। तो अब जैसे ही आपने कुछ छोटा सा क्लिप देखा वहाँ की हाँ भाई ये कल दिखाने वाला है, तो क्या हो जाएगा, आप एकदम से क्यूरियस हो जाओगे कि अरे यार कल क्या होने वाला है, ठीक है। लेकिन वो मिस्ट्रियस रहेगा, वो मिस्ट्री है, अभी आपको पता नहीं है और अनएक्सप्लेन्ड भी है, आप उसको एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते हो भाई कल क्या होने वाला है। तो मिस्ट्री भी है और अनएक्सप्लेन्ड भी है, इसी को हम लोग बोलते हैं हर्मिनोटिक कोड, ठीक है। अब इसमें जो अगला कोड है वो है सीमेंटिक कोड। तो सीमेंटिक कोड हम लोग किसको बोलते हैं कि सीमेंटिक कोड का मतलब ये है कि when there is element and we have some extra element meaning, ठीक है, तो उसको बोला जाएगा सीमेंटिक कोड। जैसे कि मान लीजिए कोई आप एक चीज़ के ऊपर काम कर रहे हो और कोई बाहरी फोर्स भी आप उस चीज़ को काम करवा रहा है, तो इसको हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं, ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। जैसे कि अगर लाइफ में कभी भी आपने आर्मी का प्रिपरेशन किया होगा तो ये चीज़ आपने ज़रूर देखी होगी कि जब आर्मी के जो कैंडिडेट हैं, जो एस्पायरेंट हैं, जो दिन रात मेहनत करते हैं, तो वो क्या करते हैं ना कि वो पेट्रियाटिक सॉन्ग लगा लेते हैं, यानी कि देशभक्ति गाना लगाते हैं। और जब वो देशभक्ति गाना सुनते हैं तो उनको दौड़ने में और ज़्यादा एनर्जी मिलती है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं, ये बेस्ट एग्जाम्पल है सीमेंटिक कोड का, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि बहुत सारे इसमें से आप लोग में से व्यूअर हो गए और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो पढ़ाई करते वक्त ना वो ईयरफोन डाल लेते हैं और जो गाना है, जो उनका फेवरेट गाना है, उसको बहुत ही लिमिटेड साउंड में उसको सुनते हैं। इससे क्या हो रहा है कि वो पढ़ तो रहे हैं और उसके साथ साथ एक बाहरी एक एक्स्ट्रा एलिमेंट भी उनके ऊपर काम कर रहा है, तो वो उनको एक फोर्स देता है, वो उनको ज़्यादा देर तक उस प्लेस पर बैठाए रखता है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं सीमेंटिक कोड, ठीक है। तो सीमेंटिक कोड का मतलब समझ में आ गया कि जब आप एक काम कर रहे हो और एक बाहर का एलिमेंट भी आपको उस काम को करने के लिए इंस्पायर कर रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं सीमेंटिक कोड। अगला जो कोड है उसको हम लोग बोलते हैं सिंबॉलिक कोड। तो सिंबॉलिक कोड क्या है? तो सिंबॉलिक कोड का मतलब हो गया कि जब हम कोई बुक पढ़ते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि हेमलेट का एक बुक है और सॉरी जो शेक्सपियर का बुक है हेमलेट, तो हेमलेट जो बुक है उसमें जब आप उसका एग्ज़ाम दोगे, सपोज कि वो आपका ग्रेजुएशन में या मास्टर्स को पढ़ना है, तो जब आप उसका एग्ज़ाम दोगे तो एग्ज़ाम देते वक्त हो सकता है कि उसमें क्वेश्चन है कि ठीक है भैया आप हेमलेट का जो है वो थीम बताइए। तो जो थीम है ना उसी को हम लोग सिंबॉलिक कोड बोलते हैं, ठीक है। तो सिंबॉलिक का कोड का मतलब ये होता है कि when two connotative meaning come together. तो कोनोटेटिव मीनिंग का मतलब क्या होता है कि जो आप बुक पढ़ के जो ना आप उसके अंदर का जो चीज़ है आप उसको निकालते हो, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि आप कोई वर्क पढ़ रहे हो तो उसका थीम हो सकता है nature versus society, religion versus science, nature versus nurture, hate versus love. तो ये थीम हो सकता है किसी भी एक वर्क का, ठीक है। आप कोई भी वर्क उठा लो, जो वो थीम होता है ना उसी को हम लोग सिंबॉलिक कोड बोलते हैं। आप कोनोटेट कर रहे हो, यानी कि आप उस टेक्स्ट को पढ़ के एक दूसरे, आप एक अपना मीनिंग निकाल रहे हो, ठीक, इसी को हम लोग बोलते हैं सिंबॉलिक कोड। अब दोस्तों अगला जो कोड है वो है प्रो एरेटिक कोड। तो प्रो एरेटिक कोड का मतलब ये हो गया कि जिसमें सस्पेंस हो, ठीक है, जिसमें सस्पेंस हो उसको हम लोग बोलते हैं प्रो एरेटिक कोड। तो दोस्तों प्रो एरेटिक कोड का मतलब ये है कि जैसे कि आप कोई मूवी देख रहे हो, जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले एक सीरीज़ देखी थी एम एक्स प्लेयर पर हेलो मिनी करके, तो उसमें बहुत ज़्यादा ही सस्पेंस था। एक जितना भी आप सीरीज़ देखते हो ना वो लगभग सारे सस्पेंस में बना होता है। जैसे कि एक और आ, मैंने सीरीज़ देखी थी मनी हाइस्ट, उसमें भी बहुत सारे सस्पेंस थे। और बेस्ट अगर सस्पेंस वाली मूवी देखना है ना तो आ, वो एक एक्सटर्सन या नहीं, एक्सटर्सन तो नहीं, एक है बहुत नहीं, देखिए अब नाम ध्यान पे नहीं आ रहा है, I am sorry, मैं मुझे वो ध्यान पे नाम नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त बुक थी और सॉरी मूवी थी और उसको ऑस्कर भी मिल चुका है। जो टाइटेनिक का एक्टर है ना वही उसमें भी काम किया है उन्होंने। इंसेप्शन, इंसेप्शन, हाँ इंसेप्शन उस मूवी का नाम है। कमाल का मूवी है, मतलब उसमें इतना ज़्यादा सस्पेंस डाला गया है कि आ, मतलब पूछिए ही मत। तो दोस्तों ये ये चार आ, कोड हैं और ये चार कोड जो है उन्होंने बात किया है semiotic में। एक जो कोड है शायद मैं मैं लिख नहीं पाया, मैं उसके ऊपर बना नहीं पाया, तो जो इसके बाद वाला जो वीडियो आएगा उसको देखिए, मैं उसको बता देता हूँ। तो जो अगला कोड है उसको बोलते हैं हम लोग कल्चरल कोड, ठीक है। पहला है हर्मेनोटिक कोड, दूसरा है प्रो एरेटिक कोड, तीसरा है सिमेंटिक कोड, चौथा है सिंबॉलिक कोड और पांचवा जो है मैं, मैं लिख नहीं पाया, I am sorry, उसको हम लोग बोलते हैं कल्चरल कोड। तो कल्चरल कोड का मतलब ये है कि ये एक, इसका मतलब ये हो जाएगा कि this is common which is shared by the community, ठीक है। तो ये कम्युनिटी के द्वारा बिल्कुल कॉमन चीज़ होता है और ये शेयर किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हो कि when in any movie In between comes a devotee line that known as cultural code. ठीक है, तो कल्चरल कोड मतलब एग्जाम्पल अगर हम लोग कल्चरल कोड का लें तो कल्चरल कोड में क्या होता है कि जब आप मूवी देख रहे हो और मूवी के बीच में एक रिलीजन से रिलेटेड कोई एक वाक्य आ जाए, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं कि अच्छा ये जो है वो कल्चरल कोड है। तो कल्चरल कोड का मतलब यही होता है कि जब आप कोई एक मूवी देख रहे हो, कोई सीरीज़ देख रहे हो और वो सीरीज़ के बीच में, उस मूवी के बीच में कोई आपको एक रिलीजन का बात बताए कि देखो भैया तुमको चोरी नहीं करना चाहिए क्योंकि ये हमारे धर्म में ऐसा नहीं लिखा हुआ है, तो आपको चोरी नहीं करना चाहिए, तो उसी को हम लोग बोलते हैं कल्चरल कोड। तो ये पांचवा जो है वो म-, मैं टाइप नहीं कर पाया, ध्यान पे नहीं आया, तो पांचवा जो है उसको हम लोग बोलते हैं कल्चरल कोड। अब दोस्तों अब इस वीडियो में हम लोग आगे एमसीक्यू देखेंगे कि जो कि नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। I am sorry, देखिए कल्चरल कोड है, मुझे लगा कि नहीं है, मुझे लगा शायद ये नहीं है, तो कल्चरल कोड, हाँ इसी को हम लोग बोलते हैं कि अगर किसी भी मूवी में और किसी भी सीरीज़ में जब एक रिलीजन के रिलीजियन टर्म आ जाए, टर्म नहीं बोल सकते हो, रिलीजन का लाइन आ जाए, जैसे कि अगर हिंदू मैथोलॉजी में है कि अगर आप नहीं पढ़ रहे हो तो किसी ने आकर बोला कि देख बालक ऐसा है कि कर्म प्रधान विश्व करी राखा, कि तुमको पढ़ना तो है, नहीं तो कर्म नहीं करोगे तो तुमको फल नहीं मिलेगा, ठीक है, तो कर्म प्रधान और विश्व करी राखा, तो ये जो लाइन है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं कल्चरल कोड। ठीक है, तो ये पांच कोड जो है वो five codes of semiotic में आती है, आता है, जिसको कि डिफाइन किया है ronald barthes ने। अब दोस्तों हम लोग आगे देखेंगे एमसीक्यू को। पहला क्वेश्चन है, which of the following concept has been applied in Tintern Abbey. तो टिंटर्न एबे जो वर्क है जो कि वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखा गया है, उसमें से किस कंसेप्ट को, मतलब कि टिंटर्न एबे में वर्ड्सवर्थ ने किस कंसेप्ट को अप्लाई किया है, जिसका कि आंसर है राइट ऑफ पैसेज। तो राइट ऑफ जो पैसेज कंसेप्ट है वो टिंटर्न एबे में अप्लाई किया गया है। अगला क्वेश्चन है, whom does Wordsworth call stern daughter of voice of God. तो stern daughter of voice of God ये लाइन वर्ड्सवर्थ ने किसके लिए बोला है? तो ये जो लाइन है उन्होंने ड्यूटी के लिए बोला है कि जो हमारा कर्म है, जो हम डे टू डे लाइफ में करते हैं, ठीक है, जैसे कि अभी हमारा ड्यूटी क्या है कि अभी हमको पढ़ना है, तो ये हमारा कर्म है। तो इसी चीज़ को उन्होंने बोला है कि stern daughter of voice of God.
अगला दोस्तों जो क्वेश्चन है वो ये है कि Wordsworth the Prelude use the motif of. तो वर्ड्सवर्थ का जो प्रिल्यूड है, प्रिल्यूड जो उनका वर्क है, वो कौन सा मोटिव यूज करता है, जिसका कि आंसर है जर्नी। तो उन्होंने जर्नी के बारे में, प्रिल्यूड जो उनका वर्क है वो है ही उनके जर्नी के ऊपर, वर्ड्सवर्थ के जर्नी के ऊपर, तो उन्होंने जर्नी का ही मोटिव जो है उन्होंने यूज किया है प्रिल्यूड में। Whom poem inspired Coleridge to write Dejection and Ode. तो डिजेक्शन एंड ओड जो कि कॉलरिज का एक वर्क है, तो किसने इंस्पायर किया था कॉलरिज को कि उन्होंने आगे जाकर उन्होंने वर्क लिखा डिजेक्शन एंड ओड, जिसका कि आंसर है वर्ड्सवर्थ। अब दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, in which of the in which of the month of the year did Wordsworth write Immortality Ode. तो इमोर्टैलिटी ओड जो कि एक वर्ड्सवर्थ का वर्क है, तो वर्ड्सवर्थ ने किस मंथ में ये जो वर्क है उन्होंने लिखा था, और इसका आंसर है मई। तो दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो यहीं ख़त्म होता है, और वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।